पादपों का संसार। नमस्कार दोस्तों, मैं पौधमल हूँ। अरे, मेरा नाम सुनकर आप सब हंसने क्यों लग गए हैं? मेरा नाम ही कुछ ऐसा है, सभी हंसने लगते हैं। अगर आप नज़र घुमाकर अपने आसपास देखेंगे तो लगभग हर जगह मेरे जैसे, मुझसे छोटे या मुझसे बड़े दिखने वाले मेरे बहुत से मित्र दिखेंगे। मुझे पता है कि लोगों के मन में हमें लेकर कई भ्रांतियां हैं, खासकर बच्चों के मन में। जैसे हम सजीवों की श्रेणी में आते हैं या निर्जीवों की। अगर हम जीवित हैं तो हम बढ़ते कैसे हैं, ऊर्जा कहाँ से प्राप्त करते हैं इत्यादि। इन सभी सवालों के जवाब आज मैं आपको इस वीडियो के पात्रों द्वारा दूंगा। चलिए आपको नीलू और मीनू के घर लेकर चलता हूँ। वो स्कूल से घर पहुँच गई हैं और आंगन में खेल रही हैं। इस वीडियो के उद्देश्य हैं: एक, पादपों में पोषण। दो, पादपों में प्रकाश संश्लेषण।
क्या हुआ दीदी, क्या सोच रही हो?
इस पेड़ के बारे में कितना हरा हरा है ये पेड़। इसकी छांव में कितनी ठंडक मिलती है, कितनी ताज़ी हवा देता है।
हाँ दीदी, वह तो है, इसकी पत्तियां भी कितनी हरी हैं।
सही कहा नीलू।
दीदी, माँ से पूछते हैं कि उन्होंने और पिताजी ने इतना बड़ा पेड़ आंगन में लगाया कैसे होगा।
हाँ, चलो चलते हैं।
माँ, एक बात बताओ, यह जो हमारे आंगन में इतना बड़ा नीम का पेड़ है, वह आपने और पिताजी ने कैसे लगाया था?
अरे, इसे तुम्हारे दादाजी ने बहुत साल पहले लगाया था। तब ये एक छोटा सा पौधा रहा होगा।
सच माँ?
सच माँ?
बच्चों, पादप हमारी ही तरह बढ़ते हैं। तुम लोगों को क्या लगा कि जो छोटे पौधे होते हैं वो छोटे ही रहते हैं और जो बड़े पेड़ होते हैं वो हमेशा से वैसे ही हैं? छोटे पौधे ही धीरे-धीरे बड़े होकर पेड़ बनते हैं। पादप भी सजीव होते हैं।
क्या सोच रही हो नीलू?
दीदी, क्यों ना हम भी एक छोटा सा पौधा लगाएं? शायद फिर हम समझ सकें कि ऐसी कौन सी क्रियाएं पादपों में होती हैं जो उन्हें सजीव बनाती हैं।
सही कह रही हो, ऐसा करते हैं, हम दोनों पौधे लगाते हैं।
हाँ दीदी, एक मेरा और एक आपका। कल स्कूल से आते वक्त हम स्कूल के माली काका से दो छोटे-छोटे पौधे लेते आएंगे।
अरे वाह, दोनों बहनें कितनी खुश हैं। आज दोनों को अपना-अपना पौधा जो मिला है। चलो देखते हैं कि कैसे ये इसकी देखभाल करती हैं।
मैं पौधे को खिड़की पर रख देती हूँ।
मैं अपने पौधे को यहाँ कमरे में संभाल कर रख देती हूँ।
अरे नीलू देखो, ये नीम के पेड़ की पत्तियाँ कैसे भूरे रंग की हो गई हैं और पेड़ से टूटकर गिर गई हैं।
हाँ दीदी, यह ऐसा क्यों है कि जो पत्तियां पेड़ पर हैं वो हरी हैं और जो टूट के गिर गई हैं वे भूरी और सूख गई हैं?
ये पादपों की दुनिया भी निराली है।
दोस्तों, क्या लगता है आप सबको कि दोनों यह पहेली कैसे सुलझाएंगी?
अरे नीलू वो देखो, माँ आंगन में लगे पेड़ों को पानी दे रही है। पेड़ों को बढ़ने के लिए पानी की जरूरत होती है। चलो हम भी अपने पौधों को पानी देते हैं।
दोस्तों, आपको क्या लगता है मेरे मित्रों को जिंदा रहने के लिए केवल पानी की आवश्यकता है? चलिए देखते हैं चार दिन बाद क्या हुआ है।
अरे ये क्या हुआ? कल तक तो मेरा पौधा ठीक था, आज कैसे पीला पड़ गया है?
अरे मेरे पौधे में तो कुछ छोटी नई पत्तियां दिख रही हैं।
मेरे पौधे के साथ ऐसा क्या हुआ दीदी जो ये पीला सा पड़ गया?
सोचने दो जरा। नीलू, तुम्हारे पौधे में इतना सारा पानी भी है।
दीदी, आपने ही तो बोला था इन्हें पानी की आवश्यकता होती है।
नीलू, मैंने ये कहा था कि पानी की आवश्यकता होती है। इसका मतलब ये तो नहीं है कि पौधे को पानी ही देते रहें। माँ भी आंगन में लगे पौधों को दो तीन दिन में ही पानी देती हैं।
मैंने तो पौधे को रोज पानी दिया है।
मुझे लगता है कि पौधे के पीले पड़ने का एक ये कारण भी हो सकता है।
दीदी, जैसे हमें खाने की आवश्यकता होती है, लेकिन अगर हम ज्यादा खा लेते हैं तो तबीयत खराब हो जाती है। शायद वैसे ही मेरे पौधे के साथ भी हुआ है।
मुझे भी ऐसे ही लगता है। नीलू, तुमने अपने पौधे को कहाँ रखा था?
मैंने अपना पौधा कमरे में रखा था।
कमरे में तो सूरज की रोशनी पहुँचती ही नहीं।
दीदी, क्या सूरज की रोशनी पौधों के लिए आवश्यक होती है?
हाँ, तुम देखो, जिस तरफ से सूरज की रोशनी पौधे पर पड़ रही है, उसी तरफ ये ज्यादा झुका है और इसे ताज़ी हवा भी मिल रही है।
इसका मतलब है पौधों को पानी, सूरज की रोशनी और ताज़ी हवा की आवश्यकता होती है। तभी हमारे आंगन में लगे पौधे इतने सुंदर और तंदुरुस्त दिखते हैं।
बिल्कुल सही कहा नीलू। हवा से याद आया, मैंने अपनी विज्ञान की किताब में पढ़ा था कि हम मनुष्य ऑक्सीजन नामक गैस सांस लेते वक्त अंदर लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड गैस छोड़ते हैं।
दीदी, याद है उस दिन तुम कह रही थी कि हमारा नीम का पेड़ कितनी ताज़ी हवा देता है।
हाँ।
दीदी, हम ऑक्सीजन लेकर कार्बन डाइऑक्साइड निकालते हैं, तो मतलब पेड़ भी ऐसे ही करते होंगे।
हाँ, पौधों को भी जीवित रहने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। हालांकि जानवरों के विपरीत पौधों को प्रकाश संश्लेषण के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की भी आवश्यकता होती है। हम उन्हें कार्बन डाइऑक्साइड देते हैं जो उनके लिए आवश्यक होती है। अब समझ आया माँ ने आंगन में इतने पेड़ पौधे क्यों लगाए हैं?
बिल्कुल दीदी, पादपों के बारे में सब कुछ समझ आ रहा है।
इन पत्तियों को देखो तो लगता है इन पर हरा रंग किया गया है। आज ही मास्टर जी ने बताया था कि पत्तियों में एक हरे रंग का वर्णक होता है जिसे क्लोरोफिल कहते हैं।
अच्छा, तभी ये पत्तियां हरी दिखती हैं। चलो कुछ तो मास्टर जी से पता लगा। <laughs>
सही कहा तुमने।
दीदी, याद है आपको जब हमने माली काका से पौधे लिए थे तो उन्होंने गमले में मिट्टी के अंदर उसकी जड़ों को दबाया था।
हाँ, याद है। इसी वजह से तो पौधा सीधा खड़ा रह पाता है।
हाँ दीदी, तभी से मेरे मन में जड़ों से जुड़ी जानकारी जानने की उत्सुकता थी। इसलिए आज मैंने मास्टर जी से जड़ों के बारे में पूछा था तो उन्होंने बताया कि जड़ें मिट्टी से पानी और पोषक तत्व सोखकर पौधे तक पहुंचाती हैं।
हाँ, सही कह रही हो तुम। ऐसे ही इन पत्तियों की भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है।
कितना तो जान लिया पौधों के बारे में, इन पत्तियों का रहस्य भी सुलझा लेंगे दीदी।
नीलू, मेरी विज्ञान की पुस्तक में पादपों पर एक अध्याय है। आजकल मास्टर जी उसी पाठ से जुड़ी जानकारी देते हैं। उस पाठ में पत्तियों के बारे में विस्तृत जानकारी है। ठहर, मैं अभी अपनी किताब लेकर आती हूँ।
जी दीदी, जल्दी से लेकर आओ और इस पहेली को सुलझाओ।
नीलू सुनो, मैं पढ़कर सुनाती हूँ। क्लोरोफिल सूरज के प्रकाश का संग्रहण करने में पत्तियों की सहायता करता है। उस ऊर्जा का उपयोग जल और कार्बन डाइऑक्साइड से खाने का संश्लेषण यानी सिंथेसाइज करने के लिए होता है। इसीलिए पादपों द्वारा खाना बनाने की क्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं।
दीदी, जरा सोचो, इतने दिन से पादपों का निरीक्षण करते करते हमने इनके बारे में इतना कुछ जान लिया। ऐसा लग रहा है हम तो वैज्ञानिक हो गए।
अब इस बात से ये पता चलता है कि पादप अपना खाना खुद बनाते हैं, इसीलिए इन्हें स्वपोषी कहते हैं।
पादपों को खाना बनाने के लिए पानी, सूरज की रोशनी, हवा, कार्बन डाइऑक्साइड, खनिज पदार्थ की आवश्यकता पड़ती है।
हाँ, इसीलिए अब तुम अपने पौधे को कमरे में मत रखना।
दीदी, अब मैं अपने पौधे का बहुत ध्यान रखूंगी।
चलिए, दोनों बहनों ने हम पादपों के बारे में बहुत जानकारी एकत्रित कर ली है, लेकिन क्या आपको पता है, अभी बहुत कुछ जानना बाकी है। आपको क्या लगता है दोस्तों, सभी पादप स्वपोषी होते हैं? सोचते रहिए, क्योंकि इसका जवाब आपको अगले वीडियो में मिलेगा।